बच्पन में आपने चीनी के लच्षे तो जरूर खाए होंगे, इसे काटन कैंडी भी कहते हैं तो चलिए आज बच्पन की याद ताजा करते हैं और तेस्टी हानी में हम बनाएंगे बिल्कुल आसान तरीके से चीनी के लच्षे इसके लिए सबसे पहले मिक्सर में शामिल करेंगे एक कप चीनी और अब हम इसे अच्छे से पीस लेंगे चीनी का बिल्कुल इस तरह से आपने पाउडर बना लेना है अब हम एक बॉल लेंगे और चीनी के पाउडर को इसमें शामिल करेंगे अब इसमें जाएगी एक कप मजीद चीनी लच्षा बनाने के लिए हम चीनी और चीनी का पाउडर दोनों इस्तमाल करेंगे अब इसमें जाएगा फूड कलर मैं यहाँ पाउडर यालो फूड कलर डार रही हूँ आप अपने बच्चों की पसंद का कोई भी फूड कलर डाल सकती है अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपके पास फूड कलर नहीं है तो आप इसे स्किप कर दे दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से लगातार मिक्स करते रहेंगे जब तक अच्छे से फूड कलर मिक्स ना हो जाए आपने मिक्स करते रहना है यह देखे अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसे मिक्सर में डाल देंगे मिक्सर को आपने 10 मिनट तक लगातार चलाते रहना है तब ही आपका लच्छा बनेगा यह देखे साइडों पर आपको नजर आ रहा होगा कि लच्छा बनना शुरू हो गया है पोड़ी ही देर में आप देखेंगे आपके मिक्सर का जग लच्छे से बर जाएगा आपने इसको 10 मिनट तक लगातार चलाना है दर्मियान में छोड़ना नहीं वरना आपका लच्छा नहीं बनेगा माशाला माशाला यह देखें हमारा जग लच्छे से बर चुका है कितना खूबसूरत लच्छा बना है मैं इसे अब आपको निकाल कर भी दिखाती हूँ यह देखें कितना जबर्दस लच्छा बना है है ना बिल्कुल वजार जैसा लच्छा यह रेस्पी आपके बच्छों को ज़रूर पसंद आएगी इस रेस्पी को गर में ज़रूर ट्राइ कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिए शुक्रिया आला हाफिज